हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे चैनल Desi Economist Hindi पे। तो हम लोग बात करने वाले हैं इंट्राडे के लिए कुछ ऐसे stocks आइडिया जिसमें कि हम लोग को बहुत ही अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। और उससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं हमारे लास्ट डे के परफॉर्मिंग stocks के बारे में, जिस जिसमें हम लोगों ने लास्ट वीडियो में डिस्कस करा था कि एक बहुत ही अच्छा बियरिश ट्रेड देखने को मिल रहा है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में। तो इसमें हम लोगों को एक ऊपर के रेजिस्टेंस लेवल से सेलिंग प्रेशर देखने को मिला और स्टॉक आज हम लोगों को साढ़े तीन परसेंट के आसपास का डाउन दिखा रहा है और पाँच सौ का हमारा टारगेट लेवल था और एक ही दिनों के अंदर हमारा पहला टारगेट हिट होता हुआ नजर आया था। फिर उसके बाद से हम लोग को लगातार फाइनल टारगेट 500 का हिट होता हुआ नजर आया है आज के दिन पे। नेक्स्ट स्टॉक था आईटीसी। आईटीसी में हम लोगों ने डिस्कस करा था कि यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा मेजर ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन देखने को मिला। उसके बाद से लगातार हम लोगों को फॉल देखने को मिला और यहाँ पे आठ फरवरी को हम लोगों को एक बहुत ही बड़ा फॉल देखने को मिला था चार परसेंट का। उसके बाद से हम लोगों ने डिस्कस करा था कि एक छोटा सा बाउंस आएगा देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक्जैक्टली बाउंस भी देखने को मिला हम लोगों को थोड़ा सा और फिर उसके बाद से आज हम लोगों को फिर से दो परसेंट का फॉल देखने को मिला है। और इमामी में हम लोगों ने डिस्कस करा था कि यहाँ पे एक ब्रेकडाउन देखने को मिल चुका है और ब्रेकडाउन के बाद हमारा फाइनल टारगेट होने वाला है चार सौ छियासठ, चार सौ पैंसठ रुपये के आसपास का। और इसके नीचे आज हम लोगों को एक ब्रेकडाउन दिया था चार सौ अस्सी के नीचे। उसके बाद से हमारा चार सौ पचहत्तर का टारगेट हिट होता हुआ नजर आया जो कि इंट्राडे का टारगेट था और एक से दो दिनों के अंदर हमारा फाइनल टारगेट चार सौ पैंसठ का हिट होता हुआ नजर आएगा। और नेक्स्ट स्टॉक था हमारा एक्साइड इंडस्ट्री। इसमें भी हम लोगों को ऊपर के लेवल से सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू होता हुआ नजर आ रहा था। एक्जैक्टली हम लोगों को दो दिनों के अंदर पाँच परसेंट का फॉल देखने को मिला है यहाँ पे दो परसेंट का और फिर आज के दिन पे तीन परसेंट का। और हमारा लोअर ट्रेंड लाइन का सपोर्ट था वो हिट करते हुए नजर आ रहा है और तीन सौ पच्चीस के लेवल से हम लोगों को एक रिवर्सल देखने को मिल सकता है एक से दो दिनों के अंदर। तो चलिए बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट डे के लिए इंट्राडे के stocks, जिसमें कि हमारा पहला स्टॉक है Wipro लिमिटेड। Wipro लिमिटेड में एक बहुत ही बड़ी तेजी देखने को मिल रही है। आज स्टॉक हम लोगों को सवा दो परसेंट की तेजी दिखा रहा है और यहाँ पे स्टॉक में देखा जाए तो एक बहुत ही बड़ी गैप अप ओपनिंग के बाद से हम लोगों को स्टॉक गैप को फिल करने के बाद फिर से रिवर्सल दिखा रहा है और यहाँ पे एक बार रिवर्स करके एक कप एंड हैंडल पैटर्न बना चुका है। कप एंड हैंडल पैटर्न इस प्रकार का होता है जिसमें कि हम लोगों को जितना डीप होता है कप का और इतना ही ऊपर का लेवल का टारगेट देखने को मिलता है इस लेवल का ब्रेकआउट के बाद। तो जैसे ही हम लोगों को पाँच सौ के ऊपर निकलता है तो जैसे ही हम लोगों को ऊपर के साइड पे पाँच सौ, पाँच सौ पाँच रुपये के आसपास का ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। एक्जैक्टली अगर देखा जाए तो आज हम लोगों को पाँच सौ दस का हाई लगाया था और पाँच सौ के ऊपर की क्लोजिंग भी देखने को मिल चुकी है। तो पाँच सौ दो, पाँच सौ तीन के ऊपर निकलते हैं इस स्टॉक में बहुत ही अच्छा एक अपसाइड का मोमेंटम देखने को मिलेगा और ऊपर के साइड पे हम लोगों को बीस रुपये तक का टारगेट देखने को मिल सकता है। तो पाँच सौ बीस तक का टारगेट एक से दो दिनों के अंदर हिट होता हुआ नजर आएगा और ज़्यादा ऊपर के टारगेट देखा जाए तो पाँच सौ तीस से पाँच सौ पैंतीस तक के भी टारगेट हिट होते हुए नजर आ सकते हैं दो से चार दिनों के अंदर। और इंट्राडे के अंदर पाँच सौ तीन रुपये के ऊपर निकलते ही स्टॉक में हम लोगों को पाँच सौ दस का पहला टारगेट होगा और एक से दो दिनों के अंदर हम लोगों को पाँच सौ अट्ठारह रुपये, पाँच सौ बीस रुपये तक के टारगेट हिट होते हुए नजर आएंगे। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा Brooks lab limited. Brooks lab limited में एक बहुत ही बड़ा डाउनफॉल देखने को मिल रहा था और लगातार पिछले एक महीनों से इस स्टॉक में डाउनफॉल देखने को मिल रहा है और यह अपने एकदम लोअर सपोर्ट लेवल पर आ चुका है। अगर देखा जाए तो यहाँ पे हम लोगों को एक ट्रेंड लाइन देखने को मिलेगा और इस ट्रेंड लाइन के लोअर सपोर्ट पर स्टॉक आकर के ट्रेड कर रहा है और इस लेवल से हम लोगों को एक ब्रेकआउट भी देखने को मिला था और यहाँ पे पहले यह लेवल हम लोगों को रेजिस्टेंस की तरह एक्ट रहा था, तो अब यह लेवल सपोर्ट की तरह एक्ट करने वाला है। और इसी लेवल से ब्रेकआउट देखने को मिला था, तो हो सकता है कि यहाँ से स्टॉक में रिवर्सल देखने को मिले और स्टॉक में फिर से बहुत ही बड़ी तेजी देखने को मिल सकती है। अगर एक से दो महीनों की बात करें तो यह स्टॉक हम लोग को दो सौ तक के टारगेट नजर आते हैं, लेकिन एक से दो दिनों के अंदर हम लोगों को इसका जो लास्ट लोअर स्विंग था इस लेवल के आसपास जाता हुआ नजर आएगा स्टॉक, जो कि करंट लेवल से सात से आठ परसेंट की तेजी देखने को मिलेगी। और यहाँ पे हम लोगों को एक बहुत ही अच्छा रिवर्सल देखने को मिल सकता है। दो चार महीनों पहले इस स्टॉक में हम लोग को लगातार अपर सर्किट लगता हुआ नजर आ रहा था, स्टॉक ऊपर के लेवल पर निकल रहा था, तो हो सकता है इस स्टॉक में फिर से हम लोगों को एक तेजी देखने को मिले। और ज़्यादा चांसेस यह है कि गैप अप ओपन हो सकता है एक से दो दिनों के अंदर, तो आपको इस लेवल पर एक्यूमुलेट करने का एक बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा Bharat Forge limited. Bharat Forge limited का आज रिजल्ट आया हुआ है और प्रॉफिट दो सौ बीस परसेंट से जंप कर गया है। और रेवेन्यू की बात करें तो फिफ्टीन पॉइंट सेवन परसेंट से रेवेन्यू में जंप देखने को मिला है। पिछले साल का रेवेन्यू three thousand three hundred eighty nine crore के आसपास का था, जो कि इस साल का रेवेन्यू हम लोगों को three thousand nine hundred twenty two crore का हो चुका है, पंद्रह परसेंट का जंप देखने को मिल रहा है। और प्रॉफिट सेवेंटी एट करोड़ से बढ़कर के टू हंड्रेड फिफ्टी फोर करोड़ पर जा चुका है, जो कि टू हंड्रेड ट्वेंटी थ्री परसेंट का नेट जंप देखने को मिल रहा है। लेकिन स्टॉक में पहले ही हम लोगों को एक बहुत ही बड़ी तेजी देखने को मिल चुकी थी, तो स्टॉक में एक बहुत ही बड़ा मेजर फॉल आता हुआ नजर आया है और प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है चौदह परसेंट का। और स्टॉक अपने लोअर लेवल के ट्रेंड लाइन के सपोर्ट को ब्रेक कर चुका है। और यहाँ पे देखा जाए तो इसी लेवल से हम लोगों को रिवर्सल देखने को मिल रहा था स्टॉक में बार बार, और यह लेवल अब सपोर्ट की तरह एक्ट करता हुआ नजर आएगा। स्टॉक में हम लोगों को इसी लेवल के आसपास की क्लोजिंग मिली है एक हज़ार एक सौ तीस रुपये के आसपास में। तो बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं कि चौदह परसेंट के ड्रॉप के बाद स्टॉक में एक छोटा सा बाउंस देखने को मिलेगा और तकरीबन एक हज़ार एक सौ नब्बे, एक हज़ार दो सौ तक के जाता हुआ नजर आ सकता है यह स्टॉक। और यहाँ से हम लोगों को एक छोटा सा कंसोलिडेशन जोन देखने को मिल सकता है। तो एक से दो दिनों के अंदर इसमें एक बहुत ही अच्छा बाउंस देखने को मिल सकता है। तो कल के दिन पे इंट्राडे के लिए एक हज़ार एक सौ पैंतीस रुपये चौंतीस रुपये के ऊपर जैसे ही स्टॉक निकलता है तो ऊपर के साइड की प्लानिंग कर सकते हैं, जिसमें कि हमारा पहला टारगेट होगा एक हज़ार एक सौ तिरपन का इंट्राडे के लिए। और दो से तीन दिनों तक होल्ड करते हैं तो एक हज़ार एक सौ नब्बे के आसपास का टारगेट देखने को मिल सकता है। और नेक्स्ट स्टॉक है हमारा Sterlite Tech. इसमें हम लोगों को एक बहुत ही बड़ा डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। स्टॉक में ऊपर के लेवल से बहुत ही भारी गिरावट देखने को मिल रहा है और स्टॉक अपने लोअर लेवल के सपोर्ट पर आ चुका है। अगर देखा जाए तो इसी लेवल से हम लोगों को हर बार बाउंस देखने को मिलता है। यहाँ पे जैसे ही प्राइस आया था तो बायर्स एक्टिव हो चुके थे और बायर्स इस लेवल से स्टॉक को बहुत ही ऊपर के साइड पर ले जा चुके हैं। और यहाँ पे देखा जाए तो एक सौ तीस रुपये के जोन से बायर्स हर बार एक्टिव हो जाते हैं और स्टॉक का प्राइस हम लोगों को वन नाइनटीन के जोन में जाता हुआ नजर आता है। तो स्टॉक में देखा जाए तो फिर से वन थर्टी के आसपास में बायर्स एक्टिव हुए थे इस जोन में और यहाँ से स्टॉक का प्राइस हम लोगों को बहुत ही अच्छा ऊपर के साइड का मोमेंटम दिखाया था, एक सौ साठ रुपये तक का टारगेट हिट होता हुआ नजर आया था। तो फिर से स्टॉक का प्राइस हम लोगों को वन थर्टी के जोन में आ गया है। तो यहाँ से एक बहुत ही अच्छी रिवर्सल देखने को मिलेगी और ज़्यादा चांसेस यह है कि हम लोगों का जो रेजिस्टेंस लेवल है one hundred forty eight, one hundred fifty का, तो स्टॉक हम लोगों को वन फिफ्टी तक जाता हुआ नजर आ सकता है, जो कि इस स्टॉक में पंद्रह से सोलह परसेंट की तेजी दिखा सकता है। इंट्राडे के अंदर बात करें तो एक सौ इकतीस रुपये के ऊपर निकलते ही इस स्टॉक में हम लोग प्लानिंग कर सकते हैं one hundred thirty three rupees fifty पैसे के आसपास की, जो कि हमारा इंट्राडे का टारगेट होगा। उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो से कुछ सीखने मिला होगा। अगर सीखने मिला है तो आप इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मार्केट के हर एक लेटेस्ट अपडेट से जुड़े रहने के लिए Desi Economist के बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबा दीजिए। धन्यवाद।